नमस्कार किसान दोस्तों, मैं Shyam Sharma son of farmer आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में, ये फूल गोभी की खेती की बुवाई का काम चल रहा है। रोपाई का ये बहुत ही अच्छा समय है और अगैती किस्म करने का बहुत ही अच्छा समय है। देखिए ये भाई साहब डंडे से छेद कर रहे हैं ज़मीन में, जिससे कि पीछे लगाने वाले लेबर वाले लोगों को कोई परेशानी ना हो पौधे से पौधे की दूरी डिसाइड करने में। नॉर्मली पौधे से पौधे की दूरी 45 सेंटीमीटर होनी चाहिए, लाइन से लाइन की दूरी भी 45 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और अगर हम मिट्टी की बात करें तो बलुई दोमट मिट्टी इसके लिए फूल गोभी के लिए बहुत ही उत्तम रहती है। और बुवाई से पहले अगर आप छः महीने पुराना सड़ा हुआ गोबर का खाद अगर आप डाल दें खेत में तो आपको प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा मिल सकता है। मौसम की बात करें तो इसके लिए 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 20 डिग्री सेंटीग्रेड का जो मौसम रहता है वो बहुत ही उत्तम रहता है। फूल गोभी की जो खेती है वो सितंबर से अक्टूबर के महीने में की जाती है। और ख़राब मौसम से बचने के लिए और अच्छा मुनाफा लेने के लिए अगर आप इसकी अगेती किस्म को बुवाई करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा लाभ मिल सकता है। और गर्मियों में इसका खास करके अच्छा रेट रहता है, तो वही किस्म की बुवाई करें जो आपको गर्मियों में अच्छा प्रोडक्शन दे सके। आजकल जो फूल गोभी की खेती है वो उत्तर प्रदेश और ठंडे प्रदेशों में की जाती है, लेकिन टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि ग्रीन हाउस और पॉली हाउस के जरिए इसको साल भर किसी भी क्षेत्र में कहीं पे भी पैदा किया जा सकता है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये बच्चे वहीं लगा रहे हैं पौधे जहाँ पे छेद कर रखे हैं पहले से, तो इससे पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी डिसाइड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और फूल गोभी की जो नर्सरी है उसकी बुवाई दिसंबर के लास्ट तक की जा सकती है और इसको तैयार होने में लगभग 22 से 25 दिन का समय होता है नर्सरी तैयार होने में। फूल गोभी की जो खेती है भारत में वो लगभग 3000 हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है और एक एकड़ खेत में लगभग 20,000 पौधे लगाए जाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर लें कि आपको कितना बीज परचेज करना है। फूल गोभी की जो फसल है उसको तैयार होने में लगभग 70 से 80 दिन का समय लगता है। और अगर उन्नत किस्मों की बात की जाए तो इसमें तीन तरह की किस्में आती हैं। अगेती किस्म जिसको आगे जल्दी बुवाई की जा सकती है, मध्यम किस्म और पिछेती किस्म। अगेती किस्म की बात करें तो इसमें अर्ली, कुआरी, पूसा कतकी, पूसा दीपाली, समर किंग, ये अगेती किस्में हैं। अगर आप अगेती खेती करना चाहते हैं तो इसमें से कोई भी वैरायटी चूज कर सकते हैं। मध्यम वैरायटी है पंत शुभ्रा, पूसा शुभ्रा, पूसा सिंथेटिक, पूसा अगहनी। और जो लेट वाली वैरायटीज़ हैं पिछेती वैरायटीज़, तो Pusa snowball one, Pusa snowball two, Pusa snowball sixteen. और अगर खर्चे की बात की जाए, बीज का भाव जो रहता है वो लगभग दस हज़ार रुपये रहता है सौ ग्राम बीज का। तो इसलिए इस बीज का प्रयोग अच्छी तरह से करें क्योंकि बहुत महंगा बीज है। अगर खर्चे की बात की जाए तो इसमें पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार रुपये प्रति एक हेक्टेयर का, प्रति, I am sorry, प्रति एकड़ का खर्चा आता है। और बीज को नर्सरी में बुवाई करने से पहले आपको इसको स्टेप्टोसाइक्लिन नाम की दवाई में 10 लीटर पानी में घोल करके 4 से 6 घंटे के लिए उसको भिगो के रख दें, तब ही इसको नर्सरी में डालें। स्टेप्टोसाइक्लिन नाम की दवाई है, ध्यान रखें, रखें इसका।
और इसमें नाइट्रोजन जो खाद वगैरह डालना है, इसमें नाइट्रोजन 120 किलोग्राम, फास्फोरस 60 किलोग्राम एवं पोटास 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से लगाना चाहिए। तो यही बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है और बाकी प्रोडक्शन अच्छा होता है। धन्यवाद।
Thanks for watching Son of Farmer. Please stay connected for next video.